नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को दिल्ली राउज एवेन्यू कोर्ट से बड़ा झटका लगा था। CBI की रिमांड के बाद अरविंद केजरीवाल पर सुनवाई के दौरान 29 जून को तय हुआ था कि 12 जुलाई तक न्यायिक हिरासत में रहेंगे, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने इसको चुनौती देते हुए हाई कोर्ट का रास्ता अपनाया। आपको बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट में CBI की ओर से की गई गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की याचिका पर आज सुनवाई है। केजरीवाल की ओर से याचिका दाखिल की गई थी, जिसमें जस्टिस नीना बंसल कृष्णा की बेंच याचिका पर अब सुनवाई करेंगी। केजरीवाल ने राउज एवेन्यू कोर्ट के 26 जून के उस आदेश को भी चुनौती दी है, जिसके तहत उनको 3 दिन के लिए CBI रिमांड पर भेजा गया था। कोर्ट ने 29 जून को केजरीवाल को 12 जुलाई तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया था। इसके अलावा केजरीवाल ने कोर्ट से अपने वकीलों के साथ पीसी के माध्यम से अतिरिक्त लीगल मुलाकात की मांग करने वाले याचिका को खारिज कर दिया है। आपको बता दें कि CBI केजरीवाल के खिलाफ शराब नीति केस में भ्रष्टाचार से जुड़े मामलों की जांच कर रही है। इस मामले में CBI ने 26 जून को केजरीवाल को गिरफ्तार किया था। केजरीवाल शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पहले से ही तिहाड़ जेल में बंद थे। केजरीवाल पर दो मामले दर्ज हैं। पहला ईडी का, जिसमें उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया गया है। ईडी ने केजरीवाल को 21 मार्च को गिरफ्तार किया था। दूसरा CBI का, जिसे शराब नीति में भ्रष्टाचार को लेकर दर्ज किया गया था। इस केस में 26 जून को केजरीवाल को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। ये केस दिल्ली एलजी वी के सक्सेना की शिकायत पर दर्ज हुआ था। दोनों मामले अलग-अलग दर्ज किए गए हैं, इसलिए इनमें गिरफ्तारी भी अलग-अलग हुई है। ईडी केस में केजरीवाल की न्यायिक हिरासत 3 जुलाई को खत्म होगी, बल्कि CBI केस की बात की जाए तो 12 जुलाई को उनकी न्यायिक हिरासत पूरी होती हुई नजर आएगी। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने इसको चुनौती दिल्ली हाईकोर्ट में दे दी है। अब देखना होगा कि क्या CBI की गिरफ्तारी के तहत अरविंद केजरीवाल को राहत मिल पाएगी या फिर नहीं।